हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Smart IAS में। फ्रेंड्स, आज हम CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ में कुछ और एमसीक्यूज़ करेंगे with the help of maps. हम कोशिश ये कर रहे हैं Smart IAS में कि आपकी जो आने वाले एग्जाम्स हैं, चाहे वो जेकेपीएससी प्रीलिम्स है या UPSC प्रीलिम्स है, उस पर्सपेक्टिव से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं या जितनी भी प्लेसेस न्यूज़ में रही हुई हैं उनको हम उन एग्ज़ाम से पहले कवर कर लें, सो that कि आपकी मैक्सिमम हेल्प हो पाए। तो लेट्स स्टार्ट। अब आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की रीसेंट विजिट हुई है नॉर्डिक कंट्रीज़ में, तो इस पर्सपेक्टिव से हमारे लिए नॉर्डिक कंट्रीज़ जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। एक कि ये नॉर्डिक कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं, दूसरा ये है कहाँ पे, ठीक है। और एक पहले हम थोड़ा ये देख लेते हैं कि नॉर्डिक काउंसिल क्या है। नॉर्डिक काउंसिल क्या है, ये एक इंटर पार्लियामेंट्री ऑफिशियल बॉडी है उनकी, जो जितनी भी नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं उसमें आपस में डिबेट्स, डिस्कशन और किसी भी इशू को रिजॉल्व करने में थ्रू कोऑपरेशन हेल्प करती है ये बॉडी, ठीक है। अब हम ये, तो नॉर्डिक नेशंस कौन-कौन से हैं ये आप याद रखना। ये है स्वीडन, डेनमार्क, फिनलैंड, ठीक है, Sweden, Denmark, Finland, Norway, Iceland, as well as अब कुछ आइलैंड्स भी हैं जैसे फेरो आइलैंड, ग्रीनलैंड और एलैंड, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? इसके हेडक्वार्टर्स हैं कोपनहेगन में, डेनमार्क में, ठीक है। अब थोड़ा सा मैप में देखते हैं कि ये कंट्रीज कहाँ पे हैं। तो अब देखो, आपको ये दिख रहा है, ये रेड रीजन, ये नॉर्वे है, ठीक है, ये नॉर्वे है। आ, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ, ब्लैक। ये नॉर्वे है, ठीक है, ये आपको यहाँ पे नॉर्वे गिवन है। ये जो है आपका, ठीक है, ये जो ये है, ये स्वीडन है, ठीक है, ये जो कंट्री है ये स्वीडन है, ठीक है। यहाँ पे येलो में, येलो ये फिनलैंड है, ठीक है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। अब आपको पता है कि यहाँ पे हमारे पास तीन तरह की कंट्रीज़ हैं। एक मैंने आपको बताया नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं, एक हमारे पास स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, ठीक है, और एक हमारे पास बाल्टिक कंट्रीज़ हैं। इनका डिफरेंस आपको ज़रूर पता होना चाहिए क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि which of the countries form the Baltic countries, which of the following countries are part of Scandinavian countries, या फिर which country does not form part of Baltic country या स्कैंडिनेवियन कंट्री या नॉर्डिक कंट्री। किसी भी तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो इन तीनों का डिफरेंस भी अभी आपको हम एक्सप्लेन करेंगे। पहले हम थोड़ा सा नॉर्डिक कंट्रीज़ को देख लेते हैं। नॉर्डिक कंट्रीज़ में नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड मैंने आपको बताया, ये है डेनमार्क हमारा, ये है आइसलैंड, ठीक है, ये आइसलैंड है, ये ग्रीनलैंड है, ठीक है, ये ग्रीनलैंड है। अब ग्रीनलैंड आपसे पूछा जा सकता है कि ग्रीनलैंड जो है वो किस कंट्री का पार्ट है, तो ग्रीनलैंड आप याद रखना ये डेनमार्क का पार्ट है। मैच द फॉलोइंग में भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आपको आइलैंड्स दे दिए जाएंगे, जैसे ग्रीनलैंड के सामने एक आइलैंड, ग्रीनलैंड के सामने एक कंट्री, फेरो आइलैंड के सामने एक कंट्री। फेरो आइलैंड भी जो है ये किसका पार्ट है, ये डेनमार्क का पार्ट है, ठीक है। और ये है यहाँ पे स्वालबार्ड। स्वालबार्ड जो है ये नॉर्वे का पार्ट है। आपसे ये एमसीक्यू मैच द फॉलोइंग में भी पूछा जा सकता है और ऐसे भी पूछा जा सकता है, तो ये आपको प्लीज़ याद रखना है कि ग्रीनलैंड डेनमार्क का पार्ट है, फेरो आइलैंड भी डेनमार्क के पास है और स्वालबार्ड नॉर्वे के पास है, ठीक है। ये हमारी नॉर्डिक कंट्रीज है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क, ठीक है। उसके बाद हमारा ये आइसलैंड, आइसलैंड, उसके बाद जो आइलैंड्स भी हैं ऑटोनॉमस रीजन है बेसिकली ये, लेकिन ये ओवर है ऑटोनॉमस बट अंडर डेनमार्क और नॉर्वे हैं। जैसे ये फेरो आइलैंड और ग्रीनलैंड डेनमार्क का पार्ट है, स्वालबार्ड जो है वो नॉर्वे का पार्ट है, ठीक है। इसके बाद हम मैंने आपको बताया कि हमारे पास आ, दो तरह की और भी कंट्रीज़ हैं। एक है हमारे पास, पहले हम देख लेते हैं कि हमारे पास हैं बाल्टिक कंट्रीज़। ये बाल्टिक कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? अब बाल्टिक आपको पता है कि बाल्टिक सी है, ये यहाँ पे बाल्टिक सी है। अब बाल्टिक सी के सराउंड तो बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, बट सारी कंट्रीज़ जो हैं ये बाल्टिक सी का पार्ट नहीं है। बाल्टिक सी का पार्ट सिर्फ तीन कंट्री, बाल्टिक सॉरी बाल्टिक कंट्रीज़ का पार्ट जो है वो सिर्फ ये तीन कंट्रीज़ हैं। वन इज़ इस्टोनिया, ठीक है, एक लुथे लातविया और एक लुथेनिया, ठीक है। यही तीन कंट्रीज़, ये तीन कंट्रीज़ ऐसी हैं जो हमारा बाल्टिक कंट्रीज़ का पार्ट है, ठीक है, इस्टोनिया, लातविया एंड लुथेनिया, ठीक है। ये आपसे नॉर्थ टू साउथ या साउथ टू नॉर्थ भी पूछा जा सकता है। ये आपको याद रखना है कि Estonia, Latvia, Lithuania are the only three Baltic countries. अब नेक्स्ट है हमारे पास एक आ जाता है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़, ठीक है। तो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, तो ये आपको याद रखना है कि Norway, Sweden, Finland, Norway, Sweden, Finland जो हैं, ये जो तीन कंट्रीज़ हैं हमारे पास, ये सिर्फ आर द ओनली कंट्रीज़ जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ को हम स्कैंडिनेवियन नहीं, स्कैंडिनेवियन में सिर्फ यही तीन कंट्रीज़ हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू इस रीजन से जो आपका बनता है वो बनता है गल्फ ऑफ बोथनिया पे, कि गल्फ ऑफ बोथनिया जो है वो किन दो कंट्रीज़ के बीच में है, ठीक है। तो ये है हमारा स्वीडन, यहाँ पे आप देख रहे हो स्वीडन जो वेस्ट में है इसके, और यहाँ पे ये देख रहे हो आप फिनलैंड, फिनलैंड जो ईस्ट में है। तो गल्फ ऑफ बोथनिया दो स्वीडन और फिनलैंड के बीच में है, ये गल्फ ऑफ बोथनिया है। इसी के नीचे अगर आप देखोगे तो ये बाल्टिक सी है, ये बाल्टिक सी है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि हमसे पूछ लेते हैं कि which of the following countries, sorry countries जो हैं वो बताओ जो किसको सराउंड करती हैं, सराउंडिंग, सराउंड बाल्टिक सी, ठीक है, बाल्टिक सी के सराउंड करने वाली, और वो कुछ कोई एक कंट्री ऐसे दे देंगे जो उसके सराउंड नहीं भी करती है, तो वो आपसे डिफरेंट डिफरेंट, तो ये आपको लर्न करनी है कि बाल्टिक सी के अराउंड, क्योंकि इस बार वहाँ पे नरेंद्र मोदी जी की विज़िट हुई है, तो इसलिए ये रीजन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो आप इसको क्लॉकवाइज ऐसे स्टार्ट कर सकते हो। स्वीडन, देखो अब आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो कि एक जो बाल्टिक सी के सराउंड हमारे पास बाल्टिक कंट्रीज़ हैं वो भी इसी का पार्ट है, जैसे स्वीडन, फिनलैंड, ठीक है। उसके बाद हमारे पास इस्टोनिया, लातविया, लुथेनिया, ठीक है। ये आपको पता है तीन कंट्रीज़ कौन सी हैं, ये तीन कंट्रीज़ को हम बोलते हैं बाल्टिक कंट्रीज़। इन तीन कंट्रीज़ को, इस्टोनिया, लातविया, लुथेनिया को हम बाल्टिक कंट्रीज़ बोलते हैं। तो ये आ गया। उसके बाद ये जो आप देख रहे हो नीचे ये वाला रीजन, ये है पोलैंड, ठीक है, ये पोलैंड है। और ये जो आप देख रहे हो येलो में, ये है जर्मनी, जर्मनी है ये, ठीक है, ठीक है, जर्मनी, डेनमार्क, ये कंट्रीज़ वो कंट्रीज़ हैं जो बाल्टिक कंट्री, जो बाल्टिक कंट्रीज़ हैं, जो बाल, बाल, सॉरी बाल्टिक कंट्रीज़ नहीं है, जब बाकी बाल्टिक सी को सराउंड करती हैं। और यहाँ पे एक जो मोस्ट कंफ्यूजिंग है वो याद रखना आप, क्योंकि वो मिस हो जाता है। रशिया हमें एक साइड पे दिखता है, तो रशिया भी सराउंड करता है बाल्टिक सी को, ठीक है। ये जो पार्ट है ये रशिया का पार्ट है, ठीक है, इसलिए रशिया को, रशिया भी सराउंड करता है बाल्टिक सी को। ये बाल्टिक सी और ये रशिया, ये पार्ट रशिया का पार्ट है, ठीक है। तो ये सारी जो कंट्रीज़ हैं ये बाल्टिक सी के सराउंड करती हैं, ठीक है। I hope कि आपको पता चल गया होगा Scandinavian countries, Baltic countries and Nordic countries के बीच में डिफरेंस, कौन कौन सी कंट्रीज़ किस में आती है, और आइलैंड्स आपको सारे पता चल गए कि कौन सा आइलैंड किसका पार्ट है, ठीक है। इसी के साथ हम अब अपने एमसीक्यूज़ पे चलते हैं। भोग Bhogta community was in news recently, in which state union territory Bhogta community lives. अब आपको पता है कि ये भोक्ता कम्युनिटी, देखो उन्हीं ट्राइब से क्वेश्चन पूछा जाएगा जो अभी न्यूज़ में रही हो। तो भोक्ता कम्युनिटी को बेसिकली अभी हुआ क्या है, पार्लियामेंट ने एक बिल लाया है, तो उसमें उसको क्या किया है, एस भोक्ता कम्युनिटी जो थी वो एससी का पार्ट थी, जिसको निकाल के अब एसटी का पार्ट बना रहे हैं, ठीक है। तो ये है, तो ये जो इसी से इसलिए ये क्वेश्चन आ गया कि भोक्ता कम्युनिटी कहाँ पे मिलती है, तो भोक्ता कम्युनिटी हमें झारखंड में मिलती है, ये आप याद रखना, ठीक है। ये मैंने आपको एक्सप्लेन पहले ही कर दिया झारखंड में। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं हम, NITI Aayog release the second edition of export preparedness index 2021, which state of India is in the top position. तो अब फ्रेंड्स देखो, फर्स्ट एमसीक्यू हमारा यहाँ से ये बनता है कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स जो है इसको कौन रिलीज करता है, तो इसको रिलीज कौन कौन करता है, नीति आयोग, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा है कि नीति आयोग ने जो रिलीज किया है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, इसमें टॉप पोजीशन पे कौन रही है, तो इसमें टॉप पोजीशन पे हमारी रही है गुजरात, और स्टेट्स में गुजरात रही है, और यूटीज में अगर पूछें तो दिल्ली, ये आप याद रखना, यूटीज़ में दिल्ली और स्टेट में, ठीक है। ये आपको हमने एक्सप्लेनेशन में यहाँ पे प्रोवाइड किया है, ये आपको हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में इसका लिंक भी प्रोवाइड कर देंगे पीडीएफ का, वो वहाँ से आप पीडीएफ भी इसका ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट, अब which of the following countries are members of the BIMSTEC. अब बिम्स्टेक समिट हुआ है अभी, ठीक है, श्रीलंका में। अब आप देख रहे होगे कि हमने आपके साथ वो समिट्स, वो प्लेसेस, वो कम्युनिटीज़ हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं जो कि न्यूज़ में है। ऐसे तो इतने सारे समिट्स, इतने सारे कॉन्फ्रेंसेज रोज़ होती हैं, इतनी सारी ट्राइब्स हैं इंडिया में, हम सबको तो कर नहीं सकते और हमारे लिए वो इम्पोर्टेंट भी नहीं है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट सिर्फ वो हैं जो न्यूज़ में रही हैं। तो बिम्स्टेक, बिम्स्टेक जो है वो अब है क्या और उसकी कंट्रीज़ उसमें कौन-कौन सी आती हैं, ठीक है। तो बिम्स्टेक क्या है? BIMSTEC Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical economic cooperation है, ठीक है। ये एक मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशन है जो बेसिकली जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उनको हेल्प कर, वो आपस में इंटर रिलेटेड हैं और एक कह सकते हैं कि आप जो हेल्प करती है एक्सेलरेट करने में ग्रोथ और cooperation between the littoral and adjacent countries in the Bay of Bengal में, ठीक है। तो अब इसमें कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं? अब इसमें याद रखना कि सेवन कंट्रीज़ हैं जो बिम्स्टेक का पार्ट है, ठीक है। अब मैं आपको दो तरह से इनको याद करने में बताऊंगा कि इसको आप कैसे याद कर सकते हो। एक, क्योंकि जब ऑब्जेक्टिव आता है तो हम दोनों तरह से उसको हेल्प कर, दोनों तरह से सॉल्व कर सकते हैं। पहले आप सिंपल ये याद रख लो कि इसमें पांच साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं और दो साउथ ईस्ट एशियन हैं। साउथ एशिया में जैसे बांग्लादेश, नेपाल, इंडिया, श्रीलंका, भूटान, ठीक है, और साउथ ईस्ट एशिया की म्यांमार और थाईलैंड, ये है, ठीक है। ये फाउंड कब हुई? ये एज 1997 में बनी, क्योंकि म्यांमार जो है और नेपाल और भूटान ये बाद में इन्होंने ज्वाइन किया था। म्यांमार ने ज्वाइन किया है 1997 में और नेपाल और भूटान ने ज्वाइन किया है 2004 में, ठीक है। मैं ये मैंने आपको पहले ही बताया कि श्रीलंका ने रिसेंट जो है बिम्स्टेक समिट उसको वहाँ पे होस्ट किया है, ठीक है। अब देखो, अब आप ये ऐसे भी इसको क्वेश्चन याद रख सकते हो कि देखो जो इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ हैं इस रीजन की, ठीक है, चाइना वो इसका पार्ट नहीं है, तो किसी भी ऑप्शन में अगर आपको चाइना दिख रहा है, ये देखो, अ, ये देखो चाइना दिख रहा है, तो चाइना इसका पार्ट नहीं है, तो हम उस ऑप्शन को ऐसे ही एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पे भी चाइना था, इसको भी हम एलिमिनेट कर सकते हैं, यहाँ चाइना था, इसको हम एलिमिनेट कर सकते थे, तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता, ऑप्शन ए, ठीक है। उसके बाद ये भी याद रखो कि पाकिस्तान इसका पार्ट नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान और चाइना जो इस रीजन में हैं बट इस, इसका पार्ट नहीं है बिम्स्टेक कंट्रीज़ का। तो इसमें कौन कौन सी कंट्रीज़ आती हैं? Bangladesh, Myanmar, Thailand, Nepal, India, Sri Lanka, Bhutan, ठीक है। इंडिया की neighbouring states Thailand plus Myanmar. तो ये आप ऐसे चाइना पाकिस्तान याद रखना बिम्स्टेक का नहीं है, और जिस भी ऑप्शन में आपको चाइना पाकिस्तान दिखेगा वो स्टेटमेंट आप एलिमिनेट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। Where is India's largest floating solar power project inaugurated? अब इंडिया का largest floating solar power project inaugurate हुआ है, ये कहाँ पे हुआ है? ठीक है, ये हुआ है फ्रेंड्स तमिलनाडु में, थूथुकुडी, थूथुकुडी इन तमिलनाडु में इनॉग्रेट किया गया है इंडिया का largest solar, largest floating solar power project. ठीक है, नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है living root bridges is sometime seen in news, in which state of India living root bridges are found. अब जो ये लिविंग रूट ब्रिजेस है ना, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अभी न्यूज़ में थे, क्योंकि इनको यू, यूनेस्को ने, यूनेस्को ने अपनी हेरिटेज साइट, हेरिटेज साइट्स की टेंटेटिव लिस्ट में डाला है, ठीक है, इसलिए हमारे पास ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब ये लिविंग रूट ब्रिजेस है क्या? बेसिकली अगर सपोज ये रिवर जा रही है तो यहाँ पे एक ट्री है, यहाँ पे एक ट्री है, वहाँ पे स्पेशल काइंड के ट्री होते हैं, इनकी शूट्स को आपस में बाइंड इस तरह से कर दिया जाता है कि पाँच सात साल के बाद ये एज ब्रिज बन जाते हैं। और ये बहुत ही फेमस है, हंड्रेड से ऊपर ब्रिजेस हैं वहाँ पे। और ये कहाँ पे हमें मिलते हैं? ये हमें मिलते हैं मेघालय में, ठीक है, लिविंग रूट ब्रिजेस। तो ये एक्सप्लेनेशन है नीचे, ये आप पढ़ सकते हो, यूनेस्को ने उसमें डाला है। उसके बाद हम चलते हैं next, Dustlik, a military exercise between India and, अब देखो हर एग्जाम में हमें एक ना एक मिलिट्री एक्सरसाइज से रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, और वो भी मिलिट्री एक्सरसाइजेज हमसे वो पूछी जाती हैं जो रिसेंट टाइम में अभी हुई होती है। तो दस्तलिक जो है वो अभी हुई है, ये कहाँ पे हुई है? रशिया, किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान या नन ऑफ the above, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स रख, याद रखना कि दस्तलिक जो है ये उज़्बेकिस्तान के साथ होती है इंडिया की, ये उज़्बेकिस्तान में ही अभी हुई है। The third edition of the joint training exercise between India and Uzbekistan and the ex Dostlik was conducted in Yangiaryk, Uzbekistan में हुई है। अब आपके लिए यहाँ पे ये क्वेश्चन हम आप बनता है कि अभी ये एक और दो एक्सरसाइजेज और हैं, एक है लेमिते, एक है स्लिनेक्स। ये आपको कमेंट सेक्शन में हमें बताना है कि ये जो दो एक्सरसाइजेज हैं ये किन दो कंट्रीज़ के बीच में या मल्टी कंट्रीज़ के बीच में होती हैं, ये प्लीज़ हमें बताना, कल हम आपको इसका आंसर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है एज पार्ट ऑफ इंडियाज़ आज़ादी का अमृत महोत्सव। आपको पता है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव का सेलिब्रेशन अभी चल रही थी, तो the Mahatma Gandhi green triangle has been inaugurated in which country by Indian embassy? कहाँ पे इनॉग्रेशन हुई है ग्रीन ट्रायंगल की? तो फ्रेंड्स ये आप याद रखना कि ये मेडगास्कर में हुआ है, ठीक है। महात्मा गांधी ग्रीन ट्रायंगल की इनॉग्रेशन जो है मेडगास्कर में हुई है। मेडगास्कर में इंडियन डायस्पोरा जो है स्पेशली फ्रॉम गुजरात बहुत ज़्यादा है, मतलब गुजरातीज़ काफ़ी मेडगास्कर में रहते हैं। तो महात्मा तो ये ग्रीन ट्रायंगल भी क्योंकि महात्मा गांधी जी गुजरात से थे, तो मेडागास्कर में यहाँ पे इसकी इनॉग्रेशन हुई है ग्रीन ट्रायंगल की, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन हमारा आज के लिए जो है वो है कि which institution issued the world's first wild life conservation bond. अब वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड जो है, अब आपको पता है कि पहले एक सोशल बॉन्ड भी लास्ट ईयर इशू किया गया था, लास्ट टू लास्ट ईयर एक ग्रीन बॉन्ड इशू किया था, तो इन दोनों पे ही हमने देखा था कि क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो इसीलिए हमारे पास जो इस तरह के बॉन्ड्स हैं वो जब इशू होते हैं तो ये हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो world's first wild life conservation bond जो है ये किसने इशू किया है, तो ये इशू किया है वर्ल्ड बैंक ने, ठीक है। अब जो ये वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड जो है ना, ये इशू किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा किसको, राइनोज की कंजर्वेशन के लिए। राइनोज हमें जो साउथ अफ्रीका में मिलते हैं, साउथ अफ्रीका में जो हैं, यहाँ पे दो रिजर्व्स हैं साउथ अफ्रीका में, वहाँ पे जो राइनोज मिलते हैं उनकी कंजर्वेशन के लिए वर्ल्ड बैंक ने ये इशू किया है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड। ये देखते हैं, the world's first wild life conservation bond has been issued by World Bank raising USD one fifty that will partly use for the conservation of South Africa's black rhinos. Black rhinos की कंजर्वेशन के लिए। अब यहाँ पे दो जो रिजर्व्स हैं ये भी इंपॉर्टेंट है और ये आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो दो रिजर्व्स हैं ये कहाँ पे मिलते हैं, कौन सी कंट्रीज़ में है। एक है हमारा Great Fish River Nature Reserve, Great Fish River Nature Reserve, और दूसरा जो है एडो एलिफेंट नेशनल पार्क। ये दोनों ही हमें साउथ अफ्रीका में मिलते हैं, तो ये आप याद रखना। तो friends that's all for today. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि इस तरह के क्वेश्चंस हमें और आपके पास लेके आने चाहिए, तो प्लीज़ फ्रेंड्स अपने एक्सपीरियंस हमसे ज़रूर शेयर करें और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ do share, like and subscribe. और हमसे आप ये भी शेयर कर सकते हैं कि हम आपकी और किस तरह से हेल्प कर सकते हैं और आपको किस तरह के लेक्चर्स की और नीड है अभी जो आने वाले एग्जाम्स हैं, तो ज़रूर हम कोशिश करेंगे कि अपनी टीम्स के साथ डिस्कस करके उस तरह के लेक्चर्स आपके लिए बनाए जाएं और वो वो टॉपिक्स आपके साथ कवर किए जाएं इन एग्ज़ाम से पहले। तो till then bye bye, take care, कल मिलते हैं आपसे।